हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आप लोगों के लिए बहुत दिनों के बाद ब्लॉग लेकर आए हैं। आज के ब्लॉग में हम आपको दिखाएंगे कि आज हमारे यहाँ थोड़ी बारिश भी हुई है, मौसम अच्छा है भी और नहीं भी, क्योंकि ठंड का मौसम है और ऐसे में बारिश हो जाए तो फिर ठंड और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो हम अभी आपको दिखाएंगे कि बारिश हमारे यहाँ कैसे धीरे धीरे से हो रही है। और अभी तो सुबह के सात बजे हुए हैं, तो अभी हम बनाने जा रहे हैं नाश्ता। और नाश्ते में हम ज़्यादा कुछ नहीं बनाएंगे, हम दलिया बनाने जा रहे हैं। तो आप सब लोग देखिएगा कि हम चटपटी दलिया बनाएंगे, कैसे बनाएंगे। आप सभी लोगों को पता होगा कि हमारी बेटी की तबीयत ठीक नहीं थी, तो बिटिया अब ठीक हैं, घर आ गई हैं, लेकिन डॉक्टर ने उनको दलिया खाने के लिए बताया है कि मॉर्निंग में उनको एक कटोरी दलिया ज़रूर खिलाएं। तो इसीलिए हम दलिया बनाने जा रहे हैं। रोज़ तो हम मीठी दलिया बनाते थे, लेकिन आज हम चटपटी दलिया बनाएंगे, क्योंकि बेटी का मन भर गया है मीठी दलिया खा खा के, तो इसलिए आज हम नमकीन चटपटी दलिया बनाएंगे। बहुत ज़्यादा चटपटा भी नहीं करेंगे, हल्का मिर्च डालेंगे और आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे कि हम कैसे दलिया बना रहे हैं और साथ में हम चाय भी बनाएंगे। तो अभी हम सुबह का अपना काम शुरू करते हैं।
ये देखिए, हमने गैस पर कुकर रख दिया है और इसमें हमने थोड़ा सा सरसों का तेल डालकर प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से पका लिया है। दलिया को हमने अच्छे से बीन लिया था, साफ़ कर लिया था और पानी से धुल लिया था। तो अब हम इसको भुने हुए प्याज में डाल देंगे और थोड़ी देर इसको हम यूं ही मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम थोड़ा सा मसाला भी इसमें ऐड करेंगे। तो मसाले में हम बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, केवल खुशबू आने भर का मसाला हम डालेंगे इसमें, क्योंकि ये बिटिया के लिए हम बना रहे हैं तो इसको हम ज़्यादा कड़वा भी नहीं करेंगे। थोड़ा सा हम लाल मिर्च डालेंगे, एक हरी मिर्च हमने पहले डाल दी थी, अभी थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर और दो चुटकी के बराबर हम डालेंगे इसमें हल्दी और दो चुटकी के बराबर हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। और हमने थोड़ी सी हरी मटर रखी थी छील के, तो उसको भी हम डाल देंगे। दाने हम डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए, हमने अच्छे से इसको भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी हमें थोड़ा ज़्यादा ही लेना है, हम इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। ज़्यादा इसलिए डालेंगे कि बिटिया को ज़्यादा टाइट दलिया या बहुत ज़्यादा टाइट चावल पसंद नहीं है, तो उसको थोड़ा सा गीला गीला ही अच्छा लगता है, तो इसलिए हम इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा ज़्यादा, ताकि ये हमारी जो दलिया है पकने के बाद मुलायम रहे, बहुत ज़्यादा टाइट ना बन पाए। तो इसलिए हम इसमें पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर रहे हैं, क्योंकि दलिया में पानी थोड़ा ज़्यादा सोखता है, इसलिए हम पानी इसमें ज़्यादा ऐड करेंगे। और अब हम छोटा टमाटर लेंगे, जो उसके छोटा छोटा पीस करके डाल देंगे। और डालने के बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक भी डालेंगे।
तो देखिए टमाटर भी हमने काट के डाल दिया है। टमाटर डालने से दलिया का स्वाद बढ़ जाएगा, इसलिए हमने टमाटर डाला है। थोड़ा सा पानी हमने इसमें और ऐड कर दिया है और अब हम डालेंगे स्वादानुसार नमक। नमक हम ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, स्वादानुसार ही डालेंगे, क्योंकि नमक हम जो भी खाना बनाते हैं उसमें नमक का हम विशेष ध्यान रखते हैं। कुछ भी हम पकाएं हमको नमक का ध्यान रखना है कि हमें हमारी जो डिश बन रही है, जो हम सब्जी बना रहे हैं या जो दाल बना रहे हैं उसमें नमक ना ज़्यादा होने पाए, तो इसलिए हम नमक का बहुत अच्छे से ख्याल रख कर ही डालेंगे, क्योंकि अगर नमक ज़्यादा हो गया तो पूरा स्वाद ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हम नमक थोड़ा ऐड करेंगे। और देखिए अब हमने ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने के बाद तीन से चार सीटी आने तक हम इसको पकाएंगे। दलिया तो बहुत जल्दी पक जाती है, लेकिन हम ज़्यादा गलाने के लिए इसमें चार सीटियाँ लगाएंगे। वैसे तो दलिया दो सीटी में ही पक जाती है, लेकिन हम इसको चार सीटी में पकाएंगे। इधर हमने चाय के लिए भी पानी रख दिया है और चाय की पत्ती हम डालेंगे। पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अदरक भी डाल देंगे। ठंडियों का मौसम है तो ठंड के मौसम में चाय में अदरक बहुत अच्छी लगती है और पीनी भी चाहिए। अदरक हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद भी होती है। अदरक वाली चाय पीने से सर्दी नहीं लगती है। अगर हम हमें थोड़ा सा ठंड लग भी जाती है और अदरक वाली चाय हम पीते रहते हैं तो वो ठंड हमें ज़्यादा परेशान नहीं कर पाती है। अगर गले में जकड़न रहती है या खराश रहती है तो वो भी अदरक से दूर होती है। तो इसलिए ठंडियों के मौसम में आप जब भी चाय बनाएं तो उसमें अदरक ज़रूर डालें। तो ये देखिए मैंने अदरक कूट ली है और अब हम इसको चाय में डाल देंगे और खूब खौलाएंगे। कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक हम अपनी इस अदरक को खौलाते रहेंगे। अभी हमको जल्दी नहीं है, कोई भी अभी सो के नहीं उठा है, हमारे यहाँ सभी लोग सो रहे हैं, तो हम बड़े ही आराम आराम से बनाएंगे। अदरक को खूब खौलाएंगे ताकि अदरक का सारा अर्क हमारी चाय में आ जाए। तो हम बड़े ही आराम से बनाएंगे चाय, क्योंकि हमें कोई जल्दी नहीं है। तो ये देखिए हमारी चाय पक रही है और इधर दलिया भी पकने लगी है। कुकर में सीटी आने वाली है और इधर हमारी चाय में भी उबाल आने वाला है। आपने देखा होगा कि हमने अभी तक चीनी नहीं डाली है, तो चीनी हम अभी नहीं डालेंगे। पहले हम अच्छे से चाय की पत्ती अदरक को खौलाएंगे और उसके बाद दूध डालेंगे। दूध को भी हम अच्छे से खौला लेंगे। उसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो अभी हमारी चाय की पत्ती और अदरक ही खौल रही है। देखिए उबाल आना शुरू हो गया है। चाय हमारी पकना स्टार्ट हो चुकी है। और इधर हमारी दलिया में भी सीटी आ रही है लगातार।
चाय हमारी खौल चुकी है, हमने दूध भी डाल दिया है। अब हमारे हमारे दूध में भी जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। वैसे ये हमारा दूध पका हुआ है, लेकिन ये फ्रिज में रखा था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ठंडा है तो ये अभी थोड़ी देर में पकने लगेगा। जब ये पक जाएगा तभी हम इसमें चीनी डालेंगे। तो देखिए दलिया तो हमारी पूरी तरह से पक चुकी है, क्योंकि चार सीटी आ चुकी हैं और दलिया हमारी पक गई है। अब हम दलिया को नीचे उतारेंगे और बड़ी वाली गैस पे हम अपनी चाय को रखेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने दलिया को नीचे उतार लिया है और अब हम बड़े वाले चूल्हे को जला देंगे और अपनी चाय उठाकर इस वाले चूल्हे पर रखेंगे, जिससे कि हमारी चाय और अच्छे से पक सके। तो देखिए ये हमारी चाय पक रही है। अब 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 हम इसमें चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि अभी तक हमने चीनी ऐड नहीं की है। सबसे लास्ट में हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी डालकर भी हम चाय को खौलाएंगे। तो फ्रेंड्स कोई तो नहीं उठा है, लेकिन ये चाय खौल जाएगी तो ये सबसे पहले मुझे पीनी है, क्योंकि चाय के बिना तो मेरा सर दर्द करता है, मैंने आपको बताया था। इसलिए हम अपने लिए चाय सुबह ही बना लेते हैं और सुबह बनाकर हम चाय पी लेते हैं, क्योंकि अगर सुबह की चाय हमारी मिस हुई तो हमारा दिन पूरा ख़राब हो जाता है, पूरा दिन हमारा सर दर्द होता रहता है। तो देखिए हमारी चाय भी खौलने लगी है और हम अपनी चाय निकाल लेंगे, कप में छान कर पियेंगे और बाकी की चाय रख देंगे और बच्चों को भी जगा देंगे, उठाएंगे उनको, ताकि वो सब मंजन ब्रश करके अपना नाश्ता करें, क्योंकि दलिया भी हमारी पक चुकी है। नाश्ता बनकर रेडी है। और अभी हम आपको दिखाते हैं कि बाहर का मौसम कैसा हो रखा है। आज सुबह सुबह हम जब सो के उठे हैं तो हमने बाहर देखा तो बूंदें पड़ रही थी, तो हमने सोचा कि आज हम आप लोगों के साथ vlog ज़रूर शेयर करेंगे, जिसमें कि हम आपको दिखाएंगे आज का मौसम, कि मौसम कैसा है हमारे यहाँ का। तो आप सभी लोग चलिए हमारे साथ छत पे, हम आपको छत पे ले जाएंगे और वहाँ पे हम आपको दिखाएंगे कि हमारे यहाँ का मौसम कैसा है। तो अभी हमने चाय निकाल ली है और ये देखिए दलिया भी हमारी पक चुकी है। तो हस्बैंड हमारे ऑफिस जा रहे हैं, तो उनके लिए हम दलिया परोसेंगे, उनको एक कटोरी दलिया हम खिला देंगे।
तो देखिए ये हमारी दलिया बनकर रेडी है। मैंने आपको बताया था कि हम थोड़ा गीली दलिया ही बनाएंगे, बहुत टाइट नहीं बनाएंगे। तो ये हमारी दलिया बनकर रेडी है और ये हमने प्लेट में दलिया निकाली है क्योंकि दलिया बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसलिए ठंडी हो जाए तो इसलिए हमने प्लेट में निकाल ली है। और अब हम आपको ले चलते हैं छत पे। तो ये देखिए हमारे हमारी सीढ़ियों पर कितना पानी पड़ा हुआ है। तो आज मौसम सही नहीं है, सुबह से ही बूंदें पड़ी पड़ रही हैं। सुबह क्या मुझे लगता है कि आज रात भर इसी तरह बूंदें पड़ती रही हैं। तो ये देखिए पूरी तरह से छत गीली है, ये सारे पेड़ भी गीले हैं, बूंदें अभी थमी नहीं है, अभी तक पड़ रही हैं। ये देखिए सारे पेड़ गीले हैं, पत्तियों को देखकर आप समझ जाएंगे कि बारिश अभी हो रही है, ये सारी पत्तियां गीली हैं। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसा ही है हमारे यहाँ का आज मौसम। तो हमने आपको दिखा दिया, ये सुबह सात बजे का सीन है जो हम आपको दिखा रहे हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें।